गाइस अपने पिछले C plus plus के वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि जो STL होता है उसके तीन मुख्य कंपोनेंट्स होते हैं। तो मैंने कहा था जो STL है हमारा वो तीन मुख्य कंपोनेंट से मिलकर बना होता है। एक तो हमने containers की बात की थी कि भाई containers होते हैं, फिर हमने containers के साथ साथ बात की थी अपने algorithms की, तो इसको मैं एल्गो लिख दूंगा। और algorithms के बाद हम लोगों ने बात की थी iterators की, तो यहाँ पर मैं iterators लिख दूंगा, ठीक है। Containers क्या होता था हमारा? Containers का मतलब एक ऑब्जेक्ट जो डेटा स्टोर करे, लिख देता हूँ यहाँ पर, होता एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट विच स्टोर्स डेटा, ठीक है, एक ऐसा ऑब्जेक्ट जो कि डेटा को स्टोर करे। एल्गोरिदम क्या होता था हमारा? एल्गोरिदम हमारा एक प्रोसीजर है जो डेटा को प्रोसेस करता है, ठीक है, बढ़िया। तो मैं यहाँ पर अभी प्रोसीड्यूर टू स्टोरी डेटा, ठीक है, procedure to store data. Iterator क्या होता है हमारा? आइटरेटर डेटा को जो हमारा container के अंदर स्टोर है उसको इटरेट करने के काम आता है, एकदम पॉइंटर की तरह होता है। तो ये होता एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो मैं लिखूंगा ऑब्जेक्ट होता है, object which points, which points to an element of a container, ठीक है। तो ये है हमारा STL, तीन मुख्य कंपोनेंट्स। हम इस वीडियो में देख रहे हैं containers को, और containers को हम लोग अभी यहाँ पर containers के प्रकार देखेंगे। Containers के तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। Containers के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। तो हमने ये तीन चीज़ें देखी कि भाई algorithms, algorithms और आइटरेटर, containers, algorithms और iterators जो होते हैं हमारे डेटा स्टोर करने, प्रोसीजर स्टोर कर, टू स्टोर डेटा नहीं यार, process data, I am sorry about this, to process data, ठीक है, इसको यार ठीक करना पड़ेगा, to process data not store data, procedure to process data. जैसे सॉर्ट कर दो डेटा को, और डेटा को आप मतलब काफ़ी algorithms होते हैं, हमने algorithms देखे हैं काफ़ी, सॉर्टिंग कर दो, सर्चिंग कर दो, और भी बहुत चीज़ें होती हैं। Algorithms तो कुछ भी किसी भी चीज़ का हो सकता है, ठीक है, फेस डिटेक्शन का एल्गोरिदम हो सकता है, डेटा पे प्रोसेस करके ही तो निकालेगा ना कोई भी एल्गोरिदम, कोई भी रिजल्ट निकाल रहा है तो। आइटरेटर क्या होता है? Object which points to an element of a container. हाँ भी तीनों बातें सही हैं। Containers के प्रकार के बारे में बात कर रहा था। Containers हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहला होता है सीक्वेंस containers, ठीक है, लिख देता हूँ। अब ये ना थ्योरी लगेगी आपको, यार ये क्या बता रहा हूँ मैं, सीक्वेंस containers, अब आप लोग को ऐसा लगेगा कि मैं बोर कर रहा हूँ आप लोगों को, आपको ऐसा लगेगा कि यार मैं डायरेक्टली वेक्टर का C plus plus V S code में ले जाके कोड क्यों नहीं लिखा देता। मैं आपको यहाँ पर पकड़ जो होती है ना वो मजबूत कर रहा हूँ। मेरे हिसाब से मैंने अपने एक्सपीरियंस से यही सीखा है कि यार जितनी मजबूत पकड़ उतना अच्छा कोडर, ठीक है। ज़्यादा लंबा खींचूंगा नहीं बात को, बताऊंगा। अगला कंटेनर हमारा होता है एसोसिएटिव कंटेनर्स, ठीक है, और उसके बाद हमारे डिराइव्ड कंटेनर्स। तीन तरह के कंटेनर्स हैं। क्या आपको ये रटने की ज़रूरत है? यार रटने की ज़रूरत ही नहीं है, थोड़ी बहुत कोडिंग करोगे खुद रट जाएगा, तो रटने की क्या ज़रूरत है, जो चीज़ हो ही जाएगी खुद, वो आप लोग क्यों ही मतलब करोगे डिराइव्ड कंटेनर्स। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। आप जब नए नए कॉलेज में जाते हो या नई नई कोई कोचिंग जाते हो, तो क्या वहाँ पे आप सब लोगों के नाम याद करते हो कि भाई ये जो है ये, ये, ये शक्ल जिसकी है वो संजय है? क्या आप फ़ोटो लेके संजय की और याद करते हो कि भाई इस बंदे का नाम संजय, इस बंदे का नाम सानिया, इस बंदे का नाम जो भी है मतलब रोहित? ऐसा नहीं करते हो ना आप? करते हो क्या? करते हो तो मुझे नहीं पता, लेकिन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये सब चीज़ें ना याद हो जाती हैं आप लोगों को। उसी तरह जब आप कोडिंग करोगे तो सारे आपके जो मेथड्स हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के, ये सब चीज़ें धीरे धीरे याद होने लगेंगी। और अगर आप किसी का नाम भूल भी जाते हो तो पूछ लेते हो ना कि भाई आपका नाम क्या है यार, मैं भूल गया, या फिर किसी और से पूछ लेते हो कि भाई ज़रा बताना यार उसका नाम क्या है, वो जो काले चश्मे वाला है। तो इस तरह से आप बता सकते हो ना, मतलब एक दूसरे से पूछ सकते हो आपस में कि किसका नाम क्या है, और उसके बाद इवेंचुअली याद हो जाएगा। सिमिलरली आप लोग गूगल पे जा सकते हो और सर्च कर सकते हो कि भाई सीक्वेंस वाला क्या हो सकता था, क्या होता था, एसोसिएटिव वाला कंटेनर क्या होता था, डिराइव्ड वाला क्या होता था। आपको कभी भी इसमें दिक्कत नहीं होगी, ये मैं बता रहा हूँ। तीन तरह के कंटेनर्स, नंबर भी डाल देता हूँ, एक दो तीन। अब इन तीनों में क्या क्या होता है, मतलब सीक्वेंस कंटेनर्स क्या होते हैं। सीक्वेंस कंटेनर्स उस तरह के कंटेनर्स होते हैं। अब देखो कंटेनर तो तीनों होते हैं, डेटा स्टोर करते हैं, मैंने लिखा object which stores data. Sequence containers जो होते हैं वो लीनियर फैशन में डेटा को स्टोर करते हैं, ठीक है, लीनियर फैशन। मैं यहाँ पर कोई परिभाषा नहीं लिख रहा हूँ, ज़्यादा फैंसी इंग्लिश नहीं लिख रहा हूँ, देसी भाषा में समझाना चाहता हूँ आपको। बुक वुक में मिल जाएगी आपको डेफिनेशन, देख लेना नेट पे सर्च करके, ठीक है। यहाँ समझाना मेन गोल है, ठीक है। लीनियर फैशन, लीनियर फैशन में स्टोर करने का मतलब क्या हुआ कि भाई अगर एक एलिमेंट यहाँ है तो दूसरा एलिमेंट फिर यहाँ पर है, तीसरा एलिमेंट यहाँ पर है, चौथा एलिमेंट यहाँ पर है, तो एक सिरे से यहाँ पर ऐड होते जा रहे हैं इस एंड पे एलिमेंट या फिर इस एंड पे एलिमेंट, यहाँ पर या यहाँ पर आपके एलिमेंट्स जो है वो ऐड होते जा रहे हैं। और ये एलिमेंट्स कुछ नंबर हो सकते हैं, जैसे सेवन है, नाइन है, इलेवन है एंड सो ऑन, ठीक है। मान लो वन है, आपके एलिमेंट्स आप यहाँ पे ऐड करते चले जा रहे हो लीनियर फैशन में। ये होते हैं हमारे सीक्वेंस कंटेनर्स, ठीक है।
हमारे सीक्वेंस कंटेनर्स के कुछ एग्जाम्पल्स देना चाहूँगा और पढ़ेंगे हम इनके बारे में। वेक्टर, ठीक है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले सीक्वेंस कंटेनर्स का नाम ले रहा हूँ। लिस्ट जो कि मैंने अभी यहाँ पर बनाई है, ये एक लिस्ट ही है, ठीक है। उसके बाद डी क्यू, डी क्यू का मतलब होता है डबल एंडेड क्यू, और क्यू का क्या मतलब होता है, क्यू होती है हमारी, जैसे कि आप कभी भी कस्टमर केयर से बात करते हो तो कहते हैं ना कि आप, आप you are number three in the queue, आप नंबर तीन हैं क्यू में, वही वाली क्यू होती है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी मैं इनके बारे में आपको कोडिंग करके बताऊंगा, तो अभी आपको ये किस तरह से इसमें क्या-क्या मेथड्स हैं और ये कैसे बनेगी ये तो बताऊंगा आपको। अभी सिर्फ यहाँ पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कितने प्रकार के होते हैं सीक्वेंस कंटेनर्स। मैंने आपको बताया। एसोसिएटिव कंटेनर्स की बात करता हूँ। एसोसिएटिव कंटेनर्स का नाम सुन के सबसे पहले मेरे दिमाग में सेट आता है और डिक्शनरी आती है, ठीक है। क्यों आती है मैं बताता हूँ, क्योंकि ये जो एसोसिएटिव कंटेनर्स होते हैं ये कुछ इस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं कि आपको फास्टर एक्सेस मिल सके एलिमेंट का। इनका अब जैसे यहाँ पर सात नौ ग्यारह मैं एलिमेंट इंसर्ट करते जा रहा हूँ और मैंने करते करते नौ सौ एलिमेंट मान लो स्टोर कर दिए, इसमें इंसर्ट कर दिए। अब मैं कहूँ बताओ एक नंबर वन जो है वो किस नंबर पे आता है, तो आपको यहाँ से सर्च करना पड़ेगा ना पूरा, और आपको टाइम लग सकता है। हो सकता है कि आपने नंबर वन को इंसर्ट किया हो फोर हंड्रेड जो आपकी इंडेक्स होगी वहाँ पर, तो आप क्या यहाँ से शुरू से करते हुए जाओगे और आप चौ-, चार हंड्रेड वाले एलिमेंट में पहुँचोगे, तब जाके आप बता पाओगे कि हाँ यार फोर हंड्रेड इंडेक्स पर ये एलिमेंट है। तो आप यहाँ पर लीनियर फैशन में डेटा स्टोर कर रहे हो तो आपकी जो सर्चिंग है वो उतनी अच्छी नहीं है, ठीक है। इन तीनों की क्या खूबियाँ हैं क्या खराबियाँ हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी, बट अभी सुन लेते हैं इनके बारे में क्या, क्या चीज़ क्या है। एसोसिएटिव कंटेनर्स की बात कर रहा हूँ मैं। एसोसिएटिव कंटेनर्स हमारे डायरेक्ट एक्सेस, ठीक है, यहाँ पर डायरेक्ट एक्सेस लिख देता हूँ। डायरेक्ट एक्सेस का नाम सुन के मेरे दिमाग में आता है मैप, मल्टी मैप और डिक्शनरी, ठीक है। और मैप मल्टी मैप जो होती है वो डिक्शनरी का काम करती है, और सेट मल्टी सेट जो होता है वो सेट का काम करते हैं, यानी कि यूनिक एलिमेंट स्टोर करते हैं। तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स की हम लोग बात करें तो set, multi set, multi map, map क्या होते हैं हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन अभी आप बस ऐसा समझ लो कि ये fast searching, fast deletion, fast access, तो उसके लिए काम आते हैं, ठीक है। तो ये एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर में अपना डेटा स्टोर करते हैं। अब ट्री एक डेटा स्ट्रक्चर होता है जो कि इस तरह से होता है, ठीक है। मैं आप लोगों को एक इंट्यूटिव एग्जांपल दे दूंगा ट्री का भी, कि जो छोटा एलिमेंट है वो एक तरफ, बड़ा एलिमेंट एक तरफ, ऐसे करके ये यहाँ पर स्टोर हो जाएगा डेटा आपका। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, ठीक है। अभी ट्री का नाम लिख देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट लिखूंगा तो आप ओवरवेलम हो जाओगे। एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल इसमें पहला example set multi set, set, दूसरा एग्जाम्पल मल्टी सेट। मैं एक काम करता हूँ, सेट मल्टी सेट एक ही जगह लिख देता हूँ बचाने के लिए। मल्टी सेट, ये दोनों अलग-अलग हैं, सेट अलग कंटेनर है, मल्टी सेट एक अलग कंटेनर है, ठीक है। और इसको मिटा के यहाँ पर मैप मल्टी मैप लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख दूंगा मैप और multi map, map और मल्टी मैप ठीक है, ये चार एग्जाम्पल्स हो गए इसके एसोसिएटिव Containers के। डिराइव्ड Containers, जैसे कि इसका नाम बताते हैं कि ये डिराइव किए जाते हैं। किससे डिराइव किए जाते हैं ये? ये डिराइव किए जाते हैं आपके सीक्वेंस Container से भी डिराइव किए जा सकते हैं, एसोसिएटिव container से भी डिराइव किए जा सकते हैं। और इनका काम यहाँ पर क्या होता है? इनका काम होता है कि ये आपको कुछ अच्छे मेथड्स प्रोवाइड करते हैं और ये रियल वर्ल्ड की अच्छी मॉडलिंग कर देते हैं। मैं यहाँ पर ये बोलूँगा रियल वर्ल्ड मॉडलिंग यहाँ पर लिखूँगा। मैं आपको इसका एग्जाम्पल भी समझाऊंगा मेरा क्या मतलब है रियल वर्ल्ड मॉडलिंग से। जैसे मान लो स्टैक होती है, जैसे क्यू होती है हमारी, ठीक है, क्यू होती है हमारी, क्यू को मैं यहाँ पर डिराइव्ड container में डालूंगा। क्यों डालूंगा? क्योंकि क्यू के जितने भी मेथड्स हैं और जिस हिसाब से क्यू को हैंडल किया जाता है ये खुद में अपने आप हैंडल कर लेता है। क्योंकि जो डी क्यू है हमारा डबल एंडेड क्यू है, वो तो हमारा एक सीक्वेंस container है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बहुत ही सिंपल सा लीनियर फैशन में डेटा स्टोर करना है, लेकिन कभी-कभी कुछ कैविएट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम स्टैक की बात करें तो आप सिर्फ एक तरफ से एलिमेंट स्टोर कर पाओ, एक तरफ से एलिमेंट डिलीट कर पाओ, ऐसा होता है। तो इसके एग्जाम्पल लिख देता हूँ यहाँ पर, और हम लोग यहाँ पर डिटेल में जाएंगे इसके, बट कुछ एग्जाम्पल्स लिख देता हूँ। एक तो स्टैक और क्यू हो गया, स्टैक हो गया, क्यू हो गया, और उसके बाद आपका प्रायोरिटी क्यू हो गया, यहाँ पर प्रायोरिटी क्यू ये हो गया। स्टैक के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। देखो स्टैक अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, बट यहाँ पर मैं आप लोगों को एक डब्बा बना के दिखाता हूँ स्टैक समझाने के लिए। तो स्टैक ना कुछ इस तरह से दिखता है। मैं यहाँ पर ज़रा इसका ये खोल देता हूँ container का, कुछ इस तरह से दिखता है स्टैक, ठीक है। इसमें आप लोग एलिमेंट्स डाल सकते हो, एक डब्बे की तरह समझ लो स्टैक को, ठीक है, एक डब्बे की तरह। मान लो इसमें मैंने एक एलिमेंट डाला चार, एक एलिमेंट डाला पाँच, एक एलिमेंट डाला छः। तो जब मैं इंसर्ट कर रहा हूँ तो सबसे पहले मैं कौन सा एलिमेंट निकालूंगा? लास्ट इन जो हुआ है वो सबसे पहले आउट होगा। अगर आपने डब्बे में डाले कुछ एलिमेंट्स तो आप निकालोगे तो सबसे पहले कौन सा आएगा आपके हाथ में, जो लास्ट इन हुआ था। So last in is first out. तो ये एक लीफो डेटा स्ट्रक्चर होता है स्टैक। इसमें कुछ मेथड्स डिफाइन होते हैं, जैसे कि पॉप। पॉप क्या करेगा, ये छः जो एलिमेंट है ये निकाल देगा। एक बार और पॉप करूंगा तो ये फाइव निकाल देगा। पुश कर दूंगा कोई एलिमेंट तो उसके अंदर चला जाएगा। तो इस तरह से आपका कुछ मेथड्स होते हैं स्टैक के। मैं यहाँ पर स्टैक की डिटेल में नहीं जाऊंगा इस वीडियो में, बट आप ऐसा समझ लो कि एक डब्बे की तरह जिसमें एलिमेंट्स डालते हैं। क्यू जो होता है उसमें क्या होता है, फीफो होता है, ठीक है, first in is first out. तो जो सबसे पहले गया क्यू में वो सबसे पहले निकलेगा क्यू से, ठीक है। तो अगर मैं कुछ ऐसे बना दूँ इसको, यहाँ पर कुछ लोगों को लगा दूँ, मान लो एक काउंटर है, तो यहाँ पर जो सबसे पहले आया है वो सबसे पहले जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये फीफो फैशन में काम करता है। तो तीन तरह के हमारे पास Containers होते हैं, सीक्वेंस, एसोसिएटिव, एसोसिएटिव, डिराइव्ड। इन तीनों का काम जो होता है थोड़ा सा अलग-अलग होता है। जैसे कि सीक्वेंस वाले लीनियर फैशन में अगर आप डेटा स्टोर करना चाहते हो तो आप यूज़ करोगे sequence containers, associative containers direct access के लिए यूज़ करोगे, जैसे कि अगर आपको फास्टर सर्च चाहिए, फास्टर डिलीशन चाहिए एलिमेंट का, आप एसोसिएटिव एलिमेंट कंटेनर यूज़ करो, ठीक है। लेकिन आपका यहाँ पर एक्सेस थोड़ा स्लो हो जाता है, रैंडम एक्सेस नहीं कर सकते आप एसोसिएटिव कंटेनर में। फिर उसके बाद आपका डिराइव्ड कंटेनर जो है, आपके डिराइव्ड कंटेनर्स रियल वर्ल्ड की अच्छी मॉडलिंग कर देते हैं, जैसे कि स्टैक डेटा स्ट्रक्चर क्यू जो कि रियल वर्ल्ड में पाई जाती है उसको डिराइव करके जो कॉम्प्लेक्स मेथड्स हैं उसको एक जगह पैक करके आपको देते हैं, तो ये डिराइव्ड कंटेनर्स होते हैं। अब ज़रा यहाँ पर ये देख लेते हैं कि जो हमारे सीक्वेंस कंटेनर्स हैं, एसोसिएटिव कंटेनर्स हैं और डिराइव्ड कंटेनर्स हैं, इन तीनों में से कब कौन सा यूज़ करना है, तो थोड़ा इस बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करना चाहूँगा आप लोगों से सीक्वेंस कंटेनर्स की, ठीक है। तो यहाँ पर सीक्वेंस कंटेनर्स में लिख देता हूँ। सीक्वेंस कंटेनर में पहला मैंने आपको वेक्टर बताया था और ये बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला सीक्वेंस कंटेनर है। इसमें जो रैंडम एक्सेस होता है वो बहुत फास्ट होता है, तो रैंडम एक्सेस फास्ट होता है, आर ए मतलब रैंडम एक्सेस है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर हमारा जो इंसर्शन होगा वो स्लो होगा, इंसर्शन डिलीशन थोड़ा स्लो होता है, ठीक है। और जब मैं कह रहा हूँ फास्ट और स्लो, तो यहाँ पर स्लो का मतलब ये है कि हमें कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। जब हम फास्ट और स्लो बोलते हैं तो हम ऑब्वियसली किसी चीज़ से कंपेयर कर रहे हैं, बट मैं यहाँ पर कंपेयर कर रहा हूँ एरे जो हमारा होता है डायरेक्टली एरे में जो रैंडम एक्सेस होती है उससे मैं अगर कंपेयर करूँ तो ये फास्ट है, ठीक है। कंपेयर टू एरे उतना ही है, यानी कि फास्ट इसको कहा जाएगा। इंसर्शन डिलीशन रिलेटिवली स्लो होता है इसमें, ठीक है, और insertion at the end fast होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा insertion at the end is equal to fast. इसका क्या रीज़न हो सकता है? इसका रीज़न यहाँ पर ये होता है कि जो ये वेक्टर है ये एक एरे की तरह इंप्लीमेंट हो रखा होता है, एक बड़ा एरे होता है और इसके अंदर एलिमेंट्स जो है वो फिल होते जाते हैं, होते जाते हैं, होते जाते हैं, और जैसे ये फुल हो जाता है तो सारे कंटेंट्स ये एक दूसरे बड़े एरे में कॉपी कर लेता है। कुछ सिमिलर मैनेजमेंट होता है, ठीक है। एग्जैक्टली कैसे मैनेज करता है उसकी डिटेल में हम लोग नहीं जाएंगे, बट बहुत ही सिमिलर मैनेजमेंट होता है कि ये भरता जाएगा, यहाँ तक भर गया तो सारे एलिमेंट्स यहाँ कॉपी कर देगा फिर से, और फिर यहाँ पर इंसर्शन का काम जो है वो चालू रखेगा जब तक ये फिर से फुल नहीं हो जाता। तो इस तरह से insertion at the end usually fast होता है, insertion deletion in middle slow होता है। यहाँ पर मैं इन मिडल भी लिख देता हूँ, तो मैं यहाँ पर एम इंसर्शन डिलीशन लिख देता हूँ कि मिडल में इंसर्शन डिलीशन और एंड में इंसर्शन डिलीशन फास्ट होता है, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूँ आपसे लिस्ट की, तो लिस्ट में रैंडम एक्सेस जो होता है वो स्लो होता है। लिस्ट में रैंडम एक्सेस जो होता है, और ये आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पर आप लोगों को बता रहा हूँ ये चीज़, आप इसको नोट डाउन कर सकते हो, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको याद रखनी है ये चीज़ें, आप समझो कि ये चीज़ कैसे इंप्लीमेंट हो रही है। देखो लिस्ट जो होती है वो कुछ इस तरह से इंप्लीमेंट होती है, एक पॉइंटर होता है इसमें और एक डेटा एलिमेंट होता है। जैसे नाइन डेटा एलिमेंट है, एक पॉइंटर है, ये पूरा एक स्ट्रक्चर या क्लास का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट एलिमेंट में पॉइंट कर रहा है ये, फिर ये नेक्स्ट एलिमेंट में पॉइंट कर रहा है, और ये जो हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं ये अलग-अलग मेमोरी एड्रेस में हो सकते हैं। जैसे मान लो ये थर्टी टू में है, ये एट्टी फोर में है, ये नाइन्टी वन है। यहाँ पर कंटीगुअस मेमोरी एड्रेस होते हैं, इसलिए एक्सेस जो है रैंडम वाला फास्ट हो जाता है, ठीक है, arrays की सहायता, arrays की सहायता से, ठीक है। जैसे कि हमारा एरे है कोई, उसका जो हमारा बेस एड्रेस है वो हमको मालूम है, तो तीसरा एलिमेंट क्या है हम कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ नहीं कर सकते तीसरा एलिमेंट क्या है, हमें इस पॉइंटर की सहायता से जाना होगा नेक्स्ट एलिमेंट में, फिर इसका नेक्स्ट, फिर इसका नेक्स्ट, तो एक एक करके जाएंगे नेक्स्ट नेक्स्ट एलिमेंट में, तो इसलिए रैंडम एक्सेस स्लो होता है। अब आप बताओ इंसर्शन इन मिडल, मैं मिडल इंसर्शन लिख देता हूँ। इंसर्शन इन मिडल क्या होता है, ऑब्वियसली फास्ट होगा, ठीक है, क्योंकि एरे के कंपैरिजन में फास्ट होगा। एरे में क्या होता है, आपको सारे एलिमेंट्स खिसकाने पड़ेंगे, यहाँ पर insertion in the middle fast हो जाएगा। एरे में क्यों खिसकाने पड़ेंगे एलिमेंट्स आपको, देखो यार एरे में अगर मान लो साइज फोर का एरे है, ठीक है, और इसमें टू थ्री फोर है, अब मैं कहता हूँ कि मुझे फाइव यहाँ इंसर्ट करना है, तो आपको थ्री और फोर को खिसकाना पड़ेगा ना, तभी तो फाइव यहाँ ऐड करोगे, तो वो जो ऑपरेशन होता है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि आप सीधे इस पॉइंटर को टर्न करके इस पॉइंटर को एक नया एलिमेंट यहाँ बना सकते हो, सिर्फ इस पॉइंटर को इससे पॉइंट करा सकते हो, इसके पॉइंटर को इससे पॉइंट करा सकते हो, और ये पॉइंटर ख़त्म कर सकते हो, और डायरेक्टली आपकी लिस्ट जो है वो यहाँ पर ये एलिमेंट इंसर्ट हो जाएगा उसमें, ठीक है। और यहाँ पर एड्रेस भी रैंडम हो सकते हैं, तो ये सेवेंटी टू यहाँ पर हो जाएगा। अगर आपको लिस्ट के बारे में एग्जैक्टली जानना है और आपको जानना है एग्जैक्टली कि ये सब चीज़ें कैसे काम करती है, तो मेरा डेटा स्ट्रक्चर कोर्स देख लेना, वहाँ पर मैंने बता रखा है। यहाँ पर मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करना चाहता, मैं बस आपको यहाँ पर C प्लस प्लस की STL यूज़ करना सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें जो मिडिल में इंसर्शन है वो फास्ट होता है और इंसर्शन एट दी एंड भी फास्ट होता है, ठीक है। मैं इसको एक टेबल बना सकता था, बट ठीक है यार, टेबल आप बना लेना इसको, रो में लिख देना वेक्टर लिस्ट और कॉलम में लिख देना आप लोग random access, insertion in the middle, insertion deletion in the middle, insertion deletion at the end, इस तरह से आप लिख सकते हो। और ये डिलीशन भी आएगा, मैं यहाँ पर डिलीशन भी लिख देता हूँ इंसर्शन के साथ साथ, जब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ डिलीशन की भी कर रहा हूँ, ठीक है। एसोसिएटिव कंटेनर्स में क्या होता है, searching, deleting, inserting anywhere is fast, ठीक है। तो मैं एसोसिएटिव कंटेनर लिख देता हूँ यहाँ पर। एसोसिएटिव कंटेनर्स जो हैं मेरे उनमें फास्ट होता है, ठीक है, तीनों चीज़ें, all operations fast except random access. यहाँ पर ये बात नोट करना, रैंडम एक्सेस आप नहीं कर सकते किसी भी एलिमेंट को, वो यहाँ पर स्लो होगा क्योंकि ये ट्री डेटा स्ट्रक्चर में जो है रखता है एलिमेंट्स को, ठीक है। तो अगर आप कुछ ऐसा चाहते हो third element, fourth element, fifth element को एक्सेस लेना, तो आप वेक्टर यूज़ करो, ठीक है। अगर आप चाहते हो बस एलिमेंट आपके स्टोर हो जाए, जैसे कि आप कॉन्टैक्ट नंबर्स होते हैं हमारे, उसको स्टोर करना चाहते हो और आप चाहते हो जैसे आर लिखें तो आर से जो जो लोग हैं, रोहन, रोहित और जितने भी आर से रश्मि, सारे जो नाम है वो आपके आ जाएँ, आप ऐसा चाहते हो तो आप यूज़ करोगे एसोसिएटिव कंटेनर्स, ठीक है। एसोसिएटिव कंटेनर्स में देखेंगे चारों चीज़ें, set, multi set, map, multi map, तीनों चारों चीज़ें देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद हमारे जो डिराइव्ड कंटेनर्स हैं, डिराइव्ड Containers में ऐसे बता नहीं सकते कि कौन सा ऑपरेशन कब फास्ट स्लो होगा, बट इट डिपेंड्स यार, क्योंकि ये रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट की मॉडलिंग करते हैं। तो यहाँ पर हर डिराइव्ड container का एनालिसिस अलग से करना पड़ेगा। और मैं यहाँ पर डिपेंड्स लिखता हूँ और मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि इसको डेटा स्ट्रक्चर के थ्रू आप इसका जो आ, सारी की सारी इसकी ऑटोप्सी है वो कर सकते हो। डेटा स्ट्रक्चर के कोर्स में मैंने देख सकते हो जाकर, मैंने एनालिसिस कर रखा है कि भाई स्टैक में इंसर्शन कितना फास्ट कितना स्लो, क्यू में इंसर्शन कितना फास्ट कितना स्लो, लिंक लिस्ट कैसे काम करती है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है। तो वो एक दूसरा जोन हो जाता है। एक चतुर C plus plus programmer और एक quick C plus plus programmer बनने के लिए STL को जानना और इस्तेमाल करना काफ़ी है मेरे हिसाब से, ठीक है। आप लोग डेटा स्ट्रक्चर सीखो ज़रूर, मना कोई नहीं कर रहा, लेकिन जितनी जल्दी आप STL पे पकड़ बना लेते हो, जितनी जल्दी ये सब चीज़ें सीखना, सॉरी यूज़ करना सीख लेते हो, उतनी जल्दी आप लोग कॉम्पिटिटिव programming कर पाओगे और उतनी जल्दी आप जो है रियल वर्ल्ड सिस्टम्स में काम कर पाओगे। फिर वो चीज़ कैसे काम कर रही है वो फ्यूचर में आप देख लोगे कि भाई स्टैक कैसे काम कर रही है, लिंक लिस्ट कैसे काम कर रही है। लेकिन अगर आप बनाना सीख गए एक ऐसा एरे जो रिसाइज हो जाता है खुद ऑटोमेटिकली, उससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती, ठीक है। तो हमारे जो आने वाले वीडियोस है उसमें फोकस हमारा ये रहेगा कि हम लोग इन सीक्वेंस Containers को यूज़ करना सीखेंगे और बस प्रोग्राम बनाना सीखेंगे STL की सहायता से, ना कि हम डीप डाइव करेंगे कि यार कौन सा मेथड कैसे काम कर रहा है, उस मेथड का एग्जैक्ट इम्प्लीमेंटेशन क्या है। आप वो देख सकते हो ऑब्वियसली, बट वो एनालिसिस में डेटा स्ट्रक्चर वाले कोर्स में मैंने कर रखा है और अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो कर सकते हो भाई डेटा स्ट्रक्चर का कोर्स भी। लेकिन STL अगर सीख गए तो डेटा स्ट्रक्चर्स जो आप कोड करके करोगे वो यहाँ पर आपको बना बनाया मिल रहा है सब कुछ, ठीक है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि डेटा स्ट्रक्चर का कोई महत्व नहीं है, वो जानकारी आपको और काम आती है, ठीक है। फिर वो जानकारी लेके आप इस तरह की चीज़ें बना सकते हो अपनी कस्टम, क्योंकि STL में तो जो चीज़ अवेलेबल है वही वो यूज़ कर सकते हो ना। ऐसा तो है नहीं कि कोई चीज़ आपके दिमाग में है तो आप जो है चुटकी बजा के STL से उसको बना सकते हो। वो बनाने के लिए तो आपको डेटा स्ट्रक्चर ही चाहिए, बट STL में मोस्ट ऑफ द चीज़ें होती हैं जो कि आप कॉम्पिटेटिव programming में यूज़ करोगे। और हाईली रिकमेंडेड यार, हाईली रिकमेंडेड STL सबको आना चाहिए मेरे हिसाब से। आने वाले वीडियोस में कोडिंग करेंगे, देखेंगे यहाँ पर वेक्टर को देखेंगे, लिस्ट को देखेंगे, डी क्यू, फिर हमारे एसोसिएटिव Containers की जैसे कि मैंने आप लोगों को बात करी, set, multi set, map, multi map, इन चारों को देखेंगे, डिराइव्ड container में स्टैक को देख लेंगे और क्यू को भी देख लेंगे, और काफ़ी ये चीज़ें काफ़ी रहेंगी यार मेरे हिसाब से कॉम्पिटेटिव programming करने के लिए। और उसके बाद अगर आप और लेवल अप करना चाहते हो तो डेटा स्ट्रक्चर है उसके लिए, ठीक है। सो आने वाले वीडियोस में हम लोग मिलेंगे और कोडिंग करेंगे। आप इस चीज़ को जो है नोट डाउन कर लेना। और एक बात यहाँ पे और बोलना चाहता हूँ कि मैंने रिसेंटली अनाउंस किया अपना पाइथन का पंद्रह घंटे का कोर्स विद नोट्स। तो उसमें क्या हुआ ना कि थोड़ी सी देरी हो गई। मैंने एक्चुअली कम्युनिटी पोस्ट भी डाला था, लेकिन उससे भी पहले आप ये C plus plus की playlist एक्सेस कर लेना। खैर अब तक कर ही ली होगी आपने यहाँ पे क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव। बट मैं ये कह रहा था कि मैंने कम्युनिटी में डाला था अपना एक C plus plus sorry Python का कोर्स जिसमें मैंने हैंड रिटन नोट्स दिए हैं थर्टीन चैप्टर्स थ्री प्रोजेक्ट्स ये चीज़ें मैंने दी हैं। और हुआ क्या कि वो अभी तक प्रोसेस हो रहा है, मुझे नहीं पता क्यों बट वो अभी तक प्रोसेस हो रहा है। और मुझे कुछ कुछ लोग बोलने लग गए कि यार मैंने झूठ बोला है। मैं यहाँ पर इसको जल्दी जल्दी अपलोड करना चाहता था। इनफैक्ट मैंने अपलोड पहले किया था वीडियो और ये पोस्ट बाद में डाला था। टू डेज़ अगो ये है, मैंने उससे पहले वीडियो अपलोड कर दिया था, फिर ये पोस्ट डाला था। मैंने सोचा कि जल्दी से प्रोसेस हो जाएगा और अप हो जाएगा video, but for some reason वो प्रोसेस अभी तक नहीं हुआ है। तो यार वो मेरे हाथ में नहीं है, जैसे ही प्रोसेस हो जाएगा आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा वेट करो, बड़ा वीडियो है, ठीक है। सो थोड़ा वेट करो यार, ठीक है, समझने की कोशिश करो, आ जाएगा वीडियो, आएगा ज़रूर। ऐसा नहीं है कि मैं, मैं क्यों लिखूंगा, मेरा क्या फ़ायदा है झूठ बोलने में। मुझे दो मैसेज आए थे सुबह कि आपने झूठ बोला, मुझे क्या फ़ायदा है यार झूठ बोलने में। मैं, मैं एक बात, मैंने कभी बोला झूठ क्या? नहीं बोला ना। तो मैंने एक बात बोली है तो वो मिलेगी आपको। सी के लिए भी मैंने बोला था, सी का भी मिला ना पंद्रह घंटे का कोर्स आपको, पाइथन का भी मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस रखो यार, थोड़ा सा साथ दो यहाँ पर। मेरे हाथ में नहीं है वो, ठीक है। मेरे हाथ में कुछ होता तो मैं कर लेता जल्दी जल्दी, अब तक आ जाता, इतना मैं नहीं करता, मैं डालता ही नहीं पोस्ट अगर बना नहीं होता अभी तक तो, ठीक है। So I hope you understand. और सी प्लस प्लस का जो कोर्स है उसको एक्सेस ज़रूर कर लेना, यहाँ क्लिक करके बुक मार्क और यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो को लाइक करना मत भूलना प्लीज़, इग्नोर मत करना इस बात को। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.